हेलो दोस्तों आप सबी का स्वागत है मेरे चैनल पे पिंकीज कीचन के चैनल पे और आज की जो रेसीपी है वो आंटे का माल पुआ तो सुनके आपको लगेगा कि आंटे का माल पुआ तो नहीं होता मैदे का माल पुआ होता है लेकिन आज मैं आपको आंटे का माल पुआ ब जो की काफी पका हुआ होना चाहिए तो इसको पहले आप अच्छे से छील लें और यह रेसे भी अक्सर हम लोग किसी त्योहार पे बनाते हैं लेकिन आप जट पट इसको नास्ते के रूप में बना सकते हैं किसी भी सबजी के साथ तो केले को हमने काट लिया है साथ में हाफ क प चीनी ले ले मतल avoid मिजरमेंट आप कर ले किसी चीज से और उसमें आप जैसे हाफ चीनी रखें और चीनी हमारी यहां पे पीक्सी नहीं ए अगर आपनेपीसी वी चीनी डाल रहे हो तो आपको बहुत अच्छा होगा लेकिन यहां पर मैं बेना पीसी चीनी ले रही हूं तो हम केले के साथ इस wiped 수ब पहले और met ने करने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं इस्टिक से मैस कर रही हूँ और इसको खुब अच्छे से मैश करना है ज़दी आपके पास यह नहीं हो तो आप आप से भी इसको मैश कर सकते देखे इस तरीके से कुछ यह पानी जैसा हो जाएगा क्योंकि चीनी पेग लेगा तो इस तरीके से लिकविड जैसा बन जाएगा तो खुब अच्छे सी मिलाएं चीनी जब तक घुल नहीं जाएगी तब तक आप इसको आगे नहीं कुछ कर सकते। अब इसमें हम डालेंगे दूद्ध जो कि थोड़ा सा गड़म है तो यह गलास है यह पूरी गलास नहीं है एक हाफ गलास है तो जैसे चाय वाली गलास होती है उससे मैंने डाली है यहाँ पर मसाले में स्टिक की तरह होती है उसी का ये पाउडर है तो ये जो पाउडर है वो में डाल रही यहां पे हाफ स्पून हूं डाल रही हूँ तो चलिए यहां पर नियुक्त को मिलाकर करके रख लेंगे तोड़ी मिलाने के लिए आपको folat अच्छे से इसको मिलाना पड़ेगा और यह जो पाउडर है वह अच्छे से घुलता नहीं है तो आप इसको थोड़ी देर छोड़ेंगे तो यह फिर अपने आप हो जाएगा तो इसको थोड़ी देर छोड़ेंगे जब तक चीनी अच्छे से घुल नहीं जाए तो देखिए अब हमारा चीनी बिल्कुल ही घुल गया है, इसको हम कम से कम 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे तो चीनी अच्छे से घुल जाएगा, अब इसके अंदर हम डालेंगे आटा, और आटा हम यहां पे दो कप डालेंगे, तो दो कप से थोड़ा सा कम मैंने यहां पे डाला है, तो इस आटे को अब इसके अंदर हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, मैंने एक और रेसीपी बनाई है बनाना पूरी, तो बनाना पूरी का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग जरूर उसको द दे ल at the liquid हमने बनाया है, जो भी हमने अमने बना बनाया है तो इसको इसमें ह हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और क्यूंकि बहुत ज्यादा गढ़ा है, तो थिक होता है थोड़ासा, तो इसको आप अच्छे से घोल ए जिससे की अच्छे से एक जैसे अजिसे हमारा होता है तो इसमें इतना पतला नहीं बनाएंगे तो इसमें थोड़ा सा और पानी हमने डाला है देख लीजिए कि कितना इसको थिक रखना है मैं अभी आपको बता दूंगी यह कुछ इस तरीके से होना चाहिए और गुल्टिया है वह बिल्कुल ही मिक्स कर देना आपको तो कुछ इ तो बीच में मेरा कैमरा पता नहीं कैसे बंद हो गया था तो इस वज़े से पहला वला नहीं दिखा पाई तो इस तरीके से आपका कितना सॉफ्ट साफ्ट ही मालपुगा बनके तयार होगा कोई मैदा बगड़ा के ज़रुत नहीं है कोई सोडा कोई बेकिंग पाउडर बना सकते हैं तो इस मालपूर में आप चाहें तो कुछ केसर वगरा डालने तो इसका कलर चेंज हो जाएगा मैं यहां पर सिंपल सापको बता रही हूं तो इसको देखिए इस तरीके से साइड से आपका जब ब्राउन होने लगे तो इसको पलट दीजिए यह देखिए इसमे चाहर में डाल रही हूं चौथर डाल रही हूं और इस तरीके से सारे मालपूर को मैं बना लूँगी यह देखिए यभी हुआ नहीं है इसको और थोड़ा सा रेट करना है तभी जाके यह अच्छे से पका हुआ मालपूर तयार होगा आपका और इसको आप किसी भी सबजी वगरा के साथ खा सकते हैं जैसे रसे वाली आलू की सबजी बना ले और उसके साथ खाएं तो यह बहुत अच्छा लगता है और बस स्वाद ले सुबह सुबह इसका यह देखिए बिल्कुल बन चुका है इस तरह का कलर इसमें आएगा और अगर आपको मेरा यह चैनल आप को रहना है यहां पर तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजे चैनल पर जाके पिंकीज कीचन पर जाके और लाइक कीजिए ज़दी वीडियो पसंद आता है तो सेर कीजिए कमेंट कीजिए और बिल आइकन को दबाना मत भूलिए क्योंकि बिल आइकन दबाएंगे तभी हमारा जो चैनल का कोई भी रेसीपी बनता है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा चलिए अब यह हमारा जो माल पुआ है वो बनके तयार हो गया इसको हम चान लेते हैं यहां पर में चन्नी में ले रही हूं क्योंकि इसमें जो एक्स्ट्रा ओल होगा वो धीरे धीर निकल जाएगा और उसको एक अलग वरतन में उपर से रख देंगे तो तेल नीचे निकल जाएगा तो देखिए यह दूसरी बार भी हमने इसमें डाल दिया था तो अब दूसरी बार भी बनके तयार हो गया और फटा फट बन जाता है नास्ते में बहुत ही अच्छा लगत और जैसे जैसे खाली होता जाए अब उसमें एक कल्ची उसके अंदर डाल दें इसको ज़्यादा फैलाना नहीं होता है बस डालें और जो जितना फैल सकता है उतना ही हमें इसको फैलाना है कई बार लोग कहते है कि मालपुआ हमारा चिपक गया और ढंग से बनता नहीं है तो उसके लिए यह है कि आप एकजम गरम दूद को ना यूज करें ना गरम पानी तो उससे अच्छा बनेगा तो यहां पर देखिए मैंने छड़नी में डाला था और नीचे बरतन लगा दि अगर अच्छा लगे तो प्लीज प्लीज सेयर कर दीजिए इसको मिलते हैं फिर किसी